पीम सर इतना करीबी से होकी को फोलो करते हैं उनको ये भी पता था कि हम हर्मन को सरपंच बोल रहे हैं पीम मोजी सर जी की एक ही बात याद है अलबिक जाने से पहले कि हार जीत तो होती रहती है बस आपने परफॉमर्स पर फोकस करो और अच्छे से खेल के जीत के आओ मैच के बाद ही उनका कॉल भी जैसे मुझे आया तो काफी अच्छा लगा उन्होंने बहुत प्रोथसाहित किया पीम की मोटिवेशन सपोर्ट में नहीं जिंदकी में बहुत काम आती है मैं अपरदानमंतरी से मिलने के लिए बहुत उच्छाहिक हूँ सर जो तरीके से मॉटिवेट करता है वो स्कोर्ट में ने जिंदकी में बहुत बड़ा काम आता है तो मैं आज सर से मिलने के लिए बहुत ज़्यादे एक्साइटेट हम तो भई आप लोगों से जपके लगाएंगे हैं अच्छा आप पैसे कितने हैं जो हार करके आए हैं सबसे पहले तो दिमाग में से निकाल दीजिए कि आप हार करके आए हैं आप देश का ज़ंडा उंचा करके आए हैं और आप कुछ सीख करके आए हैं और इसलिए खेल ही एक ऐसा क्षेत्र है दोस्तों कि जहां कभी कोई हारता नहीं है हर कोई सीखता है और इसलिए मैं पहला तो आप लोगों से आगर से कहूंगा इसलिए मैंने जान बुच करके काजर हाथ उपर करो अच्छा हुआ 80% लोगों ने हाथ उपर नहीं किया मतलब वो मेरी बात को समझते हैं जिन्हों ने हाथ उपर किया उन्होंने नम्रता के करण किया है विवेक के करण किया है लेकिन मैं उनसे भी आगर करूँगा कि हमें ये सोचना नहीं है कि हम पीशे रह गए हैं हम बहुत कुछ सीख करके आए हैं तो मेरी बात आपको मंजूर है ऐसे नहीं जोर से बताएगे खिलाडी है आप तो अच्छाँ मैं तो कुछ जानना चाहता हूं भया जो मैदान में आपने किया वो तो पुरी दुनिया ने देखा मैदान के सिवाय क्या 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 के भूग बताईए दुनिया के कई प्लेयरों से दोस्ती हुई होगी, बहुत कुछ जाना होगा, आपको लगा होगा यार हमारी हाँ भी ऐसा होता तो अच्छा होता, ऐसा कुछ हुआ होगा ना, तो मैं ऐसा कुछ सुनना चाहता हूँ आप लोगों से, कौन बताएगा? जी सर, सबसे पहले नमस्ते आपको, एंड लक्स को जब मैं पहली बार मिला तो इतना छोटा था, आज काफे बड़ा हो गया, जैसा कि टॉर्णामेंट मेरा रहा काफी लंबे, लंबे मैचिस रहे वहाँ पर शुरुवात के दिन से, तो मेरा जादा करके मेरा फोकस मैचिस प करने जाते थे और काफी सारे एथलेट्स वहाँ पर मिले जिनको देखके काफी कुछ सीखा और हमने उनके साथ एक डाइनिंग रूम शेयर किया, एक बड़ी बात थी, और जो वहां का महौल था, यह मेरा सबसे पहला ओलम्पिक्स था, और मैं जो मैं एक्स्पीरियंस किया वहां पर वह काफी अच्छा था, जैसे कि बड़े स्टेडियम में केलना इतना क्राउड आपको देख रहा है, तो फिर्स दो तीन मैंचिस में थोड़ा नवस भी था, बट जैसे ही टॉनमेंट चलता गया, मेरा वह बेटर होता गया, बट यह दिंक मेरे एक बहुत बड़ कि अभी जब तक मैचिस नहीं हो जाते हैं, जब तक फोन नहीं मिलेगा, बट यह उसके बाद काफी लोगों ने सपोर्ट दिया, बट मैं यही कहना चाहूंगा, मेरा एक अच्छा लर्निंग एक्स्पिरेंस था, थोड़ा हाट ब्रेकिंग भी था, कि मैं इतने क्लोज आक कि अच्छा बेजूगा, जरूर सर जरूर, लेकिन बहुत कुछ सीखा होगा न क्योंकि देखे मैं बताता हूं, अच्छा होता, आप जीत करका आते होते, लेकिन आपके खेल को, जिनको पता भी नहीं कि खेल क्या है, वो भी घंटों तक देखते रहते हैं, बार बार रिल देखते हैं, जिस प्रगार साफ में खेला हैं, लोग खेलते हैं नहीं, विदेश के लोग खेलते हैं, नहीं हमारे बच्चे भी खेलते हैं, यह भाव पाइदा हुआ है, जी सर, आइटिंक वो एक दो शॉट ऐसे मैंने खेले ते जो काफी फेमस हो गएते, बट आइधिंक जैसा मैंने टॉर्नमेंट खेला, मैं चाहूँगा कि और आगे जो आने वाले बच्चे हैं, जो बैंड मिंटन लेते हैं, मैं उनको और और इंस्पायर करूँ और और ऐसे ही खेलते रहूँ, बहुत बढ़िया, अज़ा एसी नहीं था और गर्मी बहुत लगती थी, तो सबसे पहले कौन चिलाया था, कि यह क्या कर रहा था है, मोदी बाते तो बड़ी करता है, एसी भी नहीं है कमरे में हम क्या करें, कौन-कौन फेच, इसको सबसे ज़्यादा परिशानी हुई, लेकि मुझे पता चला उसके कुछी गंटों में आपकी वो काम भी पूरा कर दिया था, सबको मिल गया दाने इसी तुरंथ, दिखी, इतनी ख्यायार रखा जाता है, खले-खिलाडियों का इचकार, सब लोग तुरंथ एट करते हैं। मैंने यह चीज़ एक्सपिरेंस कि जो एथलीट हर दिन एक्सपिरेंस करते हैं कि एकदम खुशी अपना कोई भी गोल अचीफ करने में और एकदम से निराशा, वो लंपिक्स के टाइम पे इंडिया की परफॉर्मेंस के वज़ा से पूरे देश ने एक्सपिरेंस किया, ए और होकी का जो मैच था, उसके बाद जो खुशी जो एथलीट हम नॉर्मल लाइफ में हर दिन एक्सपिरेंस करते हैं डिफरेंट इमोशिन्स वो पूरे देश ने एक्सपिरेंस किया इस दस दिन में और आइ तिंक एक इंडिया में स्पोर्स कल्चर बढ़ाने के लिए ये गेम्स बहुत ही अच्छा टाइम पर आई है और इसके आगे से लोग बहुत अच्छे से हमारी स्पोर्टिंग जर्नी को समझेंगे और जो भी पॉजिटिव चेंज़ें वो और भी बेटर वेंगे आगे के ताइम पर आपके बाद सही हैं सिर्फ आप लोगों ने ने मिजाद था सब लोग अगर थोड़ा सा हलका फुर्गा दिखता तो यहां बेचें हो जाते थे वह यहीं पर जैसे कार चलाते हैं अगर हमें ड्राइविंग आता है और हम पीछे बैठे हैं तो ब्रेक तो आगे वाले को लगाने हैं कि पैर हम दबाते हैं पीछे तो वैसे ह अगरी खिलाडी वहां खेलते थे और लोग हाथ मेर इधर उपर रिचे कर रहे थे हैं स्रीजेस आपने ये रिटार्ण होने का निरए पहले कर लिया था मन में कि क्या था सर नमस्ते सर थोड़ा साल से सोच रहा था सार मेरे टीम वालों ने बोल ते भाई कप छोड़ेगा ये कोशन हाथ मेरे उपर बट मुझे अचा लग रहा था सर मैं मैं ने दो ज़र में पहले बार क्या में गया और 2004 में फर्स्ट इंटरनाशनल खेला एंटी में तबसे खेल के आ रहा हूं तो मैंने सोचा बीसाल से अबना देश के लिए खेल रहा हूं तो एक अच्छा प्ल आता हम ये टीम आपको तो मिस्स करेगी करेगी लेकिन टीम ने आपकी बिदाई शांदार की ये टीम को बढ़ाई है सर्पन साहब ने बढ़ा सच्छा मैं सर ऐसे हम सबना ही देख सकता है सा क्योंकि हमार लिए थोड़ा हाड हाड था जब समी फाइनल हार गया थे क्योंकि एए टीम इस बढ़ जब पारिस के लिए गया था हमारा उमीद इतना था कि मुझ फाइनल खेले गया या गोल के लिए लिए लाएक है बट कि लिए लग उदरा था तब सब लोगा ने ए बॉला किया रही है तो मेरे लिए तो सबसे गड़ के बाद एगी सार क्योंकि इतना साल का जो मैनत अपने देश के लिए किया है इस भाइव और लोगों ने मेरे लिए साथ दिये और हम लोगों ने मैंने स्पेशली वो पोड कुछ तो हुआ कि बड़ा कटिन था नमस्का सर जी बिल्कु सर काफी कटिन था क्योंकि पहले क्वार्डर में काड़ हो गया था हमारे प्लेयर को एंड बट इंग जो कोचिंग साफ है मारे उन्होंने काफी हेल्प किया हमारी और हम विजुलाइज करते थे कि हर सिच्वेशन को क्योंकि अलम्पिक में कुछ भी हो सकता है सर प्लाइज ली तो मारा माइंड साथ था कि अगर हम ऐसी कोई सिच्वेशन आती भी है जो हमारे प्लैंस है हम स्पिस्टिक रहेंगे और सारी टीम का जोश और बढ़ गया सर क्योंकि जीबी के साथ हमारा थोड़ा रहता है कि तो फाइड भी होती रहती है तो वो मेंटैलिटी थी कि इन से वो देड़ सो साल से चली आ रही है तो बिल्कुल यह सर और था कि मन में के नहीं हम यह मैच जीतें गया तो बहुत अच्छा रहा कि वानन ड्रा रहा सर उसके बाद शूडर पे हम जीते हैं तो एक वो क्योंकि यह यह सा कभी शारी हिस्त्री में नहीं हो एसा ओल्म्पिक में एक और खुशी की बात ही कि हमने जो अस्ट्रेलिया गोरा है लो भी हमारे बहुत बढ़ी बात ही के 52 एंसके बादे बड़े प्लापरं में एस्ट्रेलिया को राए है वैसे भी आपने सारे रेकॉर्ट हो रह जाते होगे इसका मुमर में जी बहुत बुरा सा में देख्या भी मैंने तो मिर मम्मी पापा दस साल के इन चोड़के चलिए गए थी देश को सोप गए थे फिर बस यही सपना था कि उनका ओलंपिक मेडल लाए और मेरा भी इस अपना भी ओलंपिक मेडल देना देश को तो ब जा आच्चान की चीज गर आगे खाई ने घगाई अबी तो गर गए ने घज अदे अबी तो गर गए नेम इसके आप एस और कौन है जिसके ऐसे निकनिम है प्रणाम सिह मैं श्रेह सी शिंगू और बहुत में बहार से विधायक भी हूं तो आव टीम के सब लोग विधायक जिटारे पिए उकली हैं मेरेम के साही स्वूबिक फिर्विक पनाते हैं और अझा हूं आप पेंसे मेरे देखा है कि इन दिनों की काफी समय को मुपाईल पर चिप करते हैं ऐसा है क्या सही है मेरी जानकारी यह देखते हम ऑड बनाते हैं है डा रेल बना रहे हैं कितने लोग हैं जो रियर बना रहे हैं भरप क्सारी érenceरिम गोंकि हमिसिन एसे टीम हमने डिसाइड किया कि हम बिल्कुल शोषिल मीडिया यूज नी करेंगे ये अच्छा किया आप लोग अने जी सर पहले बार गई थी और मैं मतलब एक-एक से हार गए थी बाउड और उससे जी जाती तो मैं फाइनल तक जाती गोल्ड भी ला सकती थी पर वो मेरा ब देन अच्छा नी जातों सर्माएं लोज हो गई सर्माएं लोज होगी तो उमर बहुत चोटी है बईटा बहुत करना है और हर्याना की मिट्टी एसी है करके लिखाओगी प्रादान मंत्री जी नमस्कार मुझे लगता है कि इस बार हमारी पूरी कंटिंजिंट में जो करनी पड़ती है पर इस बार फॉर्चुनेटली सिर्फ एक था तो वो अच्छी बात थी एक सीखने का था कि जबी ओलिम्पिक के जो विलिज में जो पॉली क्लिनिक रहता है उसमें थोड़ी फसलिटीज रहती है पर इस बार हमने सब जो फसलिटीज थी वो हमारे विलिज में ही हमारे बिल्डिंग में ही रखी थी और इसले काफी अथलेट जो थे वो उनका जो कुछ भी रिकवरी करना था इंजरी मैंजमेंट करना था प्रेपरेशन भी जो करना था वो बहुत ही आसानी से कर सके I think बहुत सारे अथलेट को वो यह वो प्रेफरबल था और I think उस से भी फ्यूचर में भी ऐसे ही हम करते गए तो हम सपोर्ट दे सकेंगे हमारे अथलिक को देखे साब डॉक्टर ने मुझे बहुत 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 बात बात बताई कि इस बार हमारी टीम में पहले के तुलना में मिनिमम इंजरी से इंजरी कम हुई है इसका मतलब है कि खेल क हर चीज में आपके एक्स्प्रटाइज आ गई है इंजरी होने का कारण वही होता है कि हमें खेल के समन्द में कुछ हमारा अज्ञान होता है जो हमें भुद को कभी-कभी डेमेज कर देता है यह सीद्ध हो रहा है कि आप लोगों ने खुद अपने आपको तयार किया है और छोटे-मोटे जर्क आए भी प्थेनाई आई तो भी आपके बाड़ी को अपने ऐसे बनाया है कि आप मेजर इंजरी से बच गए हैं तो मैं पका मानता हूँ आप लोगों ने काफी ट्रेन किया होगा अपनी बाड़ी को काफी महनत की होगी तब जाके यह हुआ होगा तो खेल राजमंत्री बहन रक्षाखरसी जी है हमारी खेल जिगत में जिनों ने देश का नाम रोशन के अपी टी विशा जी है परिश से आप सब बापिस आए हैं आप सब का और आप सब के साथियों का भी मेरे हां रुदय से बहुत बहुत स्वागत है मैंने जिस उमंग से आपको परिश के लिए विज़ाई दी थी उतने ही उमंग से मैं आज आपका फिर से स्वागत कर रहा हूँ और इसका कारण ये नहीं है कि कोई मिडल का टेली कितना हुआ उसका कारण ये होता है कि विश्व भारत के खिलाडियों की तारीव कर रहा है उनके होसले उनके डिसिप्लीन उनके बिहेवियर मेरे कानों पर सब जगह से बातें आती हैं और ये सुनता हूँ तो बड़ा गर्व होता है कि मेरे देश के खिलाड़ी मेरे देश के लिए ही खिलते हैं मेरे देश के नाम को रती भर भी खरोज आ जाए कि मेरा देश का एक भी खिलाड़ी नहीं चाहता है और यहीं हमारी सबसे बड़ी पूंजी है और उसके लिए ये पूरी टीम बहुत बहुत बढ़ाई के पातर है साथियों आप सबने पूरी दुनिया में भारत की तिरंगे की स्थान बढ़ा करके देश वापस लोटना और मेरे निवास पर आपका स्वागत करने का मुझे अवसर मिलना मैं इसे मेरा अपना गवरों मानता हूँ और पेरिस जाने से पहले जो जाते हूं उनको भी पता होता है कि हमें अपना बेश्ट देना है और मैंने हमेशा यही कहा है सबको कि आपको अपना बेश्ट देना है और अपने दिया है दूसरी बात है हमारे खिलाडी उमर में बहुत छोटे हैं और अभी से यह अनुभों मिला है तो आगे हमारे पांस एक लंबवी समय है अधिक एचिव करने का और वह आप जुरू करेंगे इस अनुभों का लाब देश को मिलेगा सब्सक्राइब पहरत के लिए कई माइनों में आइतिहास सिक रहा है इस ऑलिम्पिक्स में देश के लिए जो रेकर्स बने वो देश के कोटी कोटी नवजवानों को प्रेणा देंगे आप देखिए ओलिम्पिक्स के करीब सबास सौल साल के इतिहास में ये मनु हमारी पहली बेटी ऐसी है जिसने भारती खिलाडी की रुप में इंडिविजियल इवेंट में दो मेडल जीते हैं हमारा नीदज पहला ऐसा भारती खिलाडी है जिन्होंने इंडिविजियल इवेंट में गोल और सिल्वर जीते हैं ओकी में भारत ने बावन साल बाद लगातार दो बार मेडल जीते अमन ने केवल 21 साल की उमर में मेडल जीत करके देश को बिलकुल इतना प्रसंद कर दिया है और अमन के जीवन के विशे माज देश जानने लगा है तो उनको लग रहा है कि भाई व्यक्ति के जीवन की कठिनाईयों से भी इंसान अपनी आत्रा को सपन को संकल्ब को सिद्ध कर सकता है कठिनाईय अपने अपनी जगा पर रह जाती है और मने करके दिखाया है विनेश पहली ऐसी भारतिय बनी जो कुस्ति में फाइनल तक पहुँची ये भी हमारे लिए बड़ा गर्व का विशे है ओलिम्पिक्स में साथ सुटिंग इवेंट्स में इंडियन सुटर्स फाइनल्स में पहुँचे और ये भी पहली बार हुआ है इसी तरह तिरंदाजी में धीरज और अंकीता पज़क के लिए खेलने वाले पहले भारतिय तिरंदाजी बने और लक्ष हमारा लक्ष सेन आपके मैचने तो पूरे देश का जोज बड़ा दिया है हमारे लक्ष भी ओलेंपिक में सेमी फाइनल तक पहुंचने वाले एक मात्र पूरुस बैंड मिंटन खेलाडी बने है हमारे अमिनाज शाबले इसने स्टिपल चेज के फाइनल में क्वालिफाई किया इस फॉर्मेट में ये भी फॉर्स्ट रहा है साथियों हमारे जादातर मेडरिस्ट जैसा मैंने का आपने 20's में है बहुत छोटी आउक है अप सभी बहुत हुआ है आपके पांस बहुत समय है बहुत उज़्जा है और ये भी सही है कि टोक्यो के और पैریस के बीच में नॉर्मली चार साल का समय रहता है इस बार तीन साल का इसमय था तो हो सकता है आपको एक साल और अगर मिला होता प्राक्टिस का तो शायद आप और नई कमाल करके दिखा देती है अभी लंबी केरियर में आप कई बड़े टुर्णामट खेलेंगे खेलना बन नहीं करना चाहिए रुकना भी नहीं एक भी मैच छोड़नी नहीं चाहिए ये युवादल इस बात का प्रमाण है कि स्पोर्ट में भारत का भविष्य कितना उज्वल रहने वाला है मुझे विश्वाद है पैरिस ओलिम्पिक्स भारतिय स्पोर्ट की इस उडान के लिए एक लॉंच पैट साबित होने वाला है ये टर्निंग पॉइंट है हमारा उसके बाद विजय ही विजय है दोस्तों हम रुकने वाले नहीं है साथिवाज भारत अपने हाँ वर्ल क्लास पॉर्ट इको सिस्टिम डेवलप करने की प्राक्पिक्ता दे रहा है ग्राट सुट से आने वाले खिलाडियों को उनको तराशना उनको तराशना ये बहुत जरूरी है हमने गाउं गाउं शहर शहर से युवा प्रतिभाओं को आगे बढ़ाने के लिए खेलों इंडिया मुहीं शुरूर की और मुझे खुशी है कि खेलों इंडिया से निकले 28 खिलाडी इस ओलेंपिक समू का हिस्सा बने है अमन है अनन जीत है धीरज है सर्व जोध है इन सब ने खेलों इंडिया एथलेट के रुप में अपनी जर्नी शुरू की थी और इससे हुआ ये है कि खेलों इंडिया में खेलना और जी भरके जीतना ये एक बहुत बड़ा एहम हिंदुतान का कारकम बन चुका है मैं इसको मैं मानता हूँ मैं खेलों इंडिया को और तबज्जु देनी है और ताकत देनी है उसी में से हमें अच्छे नए होनहार खिलाडी मिलने वाले है आपकी तरह ही खेलों इंडिया एटलेट्स की एक बड़ी फोच देश के लिए तयार हो रही है हमारे खिलाडियों को सुभीधाओं और समसाधनों की कमी न पड़े ट्रेनिंग में दिक्कत न आए इसके लिए बजेट भी लगातार बढ़ाया जा रहा है सब को पता है कि किसी भी खिलाडी के लिए जादा से जादा कंपूटिशन में हिस्सा लेना कितना आवश्यक है मुझे संतोज है कि आलिम्पिक्स से के पहले आपको अनेकों इंटरनेशनल कंपूटिशन का एक्सपोजर मिला है इतने सारे कोच और एक्सपर्स जाहिट, उपकरण और कोचिंग सब पर इतनी बारिकी से ध्यान वर्ल क्लास फसिलिटी देने का प्रयास इस तरह की जुविधाओं के बारे में हमारे यहाँ पहले सोचा नहीं जाता था खिलाडी अपने नशीब पर महनत करता था देश के लिए कुछ करके आता था लेकिन आप एक पूरी एकोसिस्टिम बनी है यह केवल स्पोर्ट में देश की नितियों का बड़लावा इतना ही नहीं है यह उस भरोसे का प्रतिक भी है जो देश अब अपनी युवाद पीडी पर बहुत ज़्यादा भरोसा करता है उसकी अभिवक्ती है आप योँवाद आप सब देश की युवाओं के लिए बहुत बड़ी प्रेणा है मैं मानता हूँ आप मैंसे हर किसी के बारे में देश को देश की युवाओं को जानना से जानना चाहिए यहाँ भी मेरी इच्छा है कि मैं हर किसी का नाम लेकर उसकी चर्चा करूँ विशेश कर हुमारी बेटियों पिछली बार के तरह इस बार भी बेटियों ने ही ऑलिम्पिक में भारत की जीत का स्री गणिश किया है मनु को जीस तरह पिछली बार तक्नीकी कारणों से निराश होना पड़ा था फिर उन्होंने जो वापस ही की अंकीता ने जीस तरह सीजन का अपना सरी और स्रेश प्रदशन किया मनिका बत्रा और स्रीजा अकुला ने भी सबका ध्यान खीचा है इसी तरह बाकी खिलाडी भी रहें खास कर नीरज ने अपनी लगन और अनुशासन में जीस तरह कंसिस्टन सी दिखाई है स्वपनिल ने कठिनायों को पार कर जीस तरह मेडल जीता है होकी में हमारे सर्पन साब उनके टीम ने दिखा दिया कि भारत की ताकत क्या है पियार स्रीजेस ने ये बता दिया कि दबॉल क्यों है जो मेडल जीता या जो एक पॉइंट या कुछ सेकंड से चूका उस सब ने एक ही संकल पर दोराया ये सिलसला गोर्ड से पहले नहीं रुकेगा मैं मानता हूं इससे देश के युगाओं को बहुत कुछ सिखने को मिलेगा साथियों हमारा भारत 20-30-6 Olympics की मेजबानी हासिल करने के लिए तैयारी कर रहा है बनाजवी वहाँ भी लाल के लिए से भी बोला है हम पूरी तैयारी कर रहे हैं ऐसे में कई ऐसे athletes जो पिछले Olympics में भी खेल चुके हैं उनके input बहुत महत्वपों है आपने वहाँ बहुत कुछ अब्सर्व किया होगा बहुत कुछ देखा होगा Olympics की planning से लेकर की वहाँ की वहवस्ताओं तक sports management से लेकर event management तक आपने अनुहव अपने observations हमने इसको लिख दे कर रखना चाहिए को सरकार को साजा करना चाहिए तागि हमें 20-30 सिक की तैयारी में जो छोटी-छोटी बारी चीजे खिलाड़ी देख करके आता है उससे और जो कमी नजर आती है वो भी हमें 36 के तैयारी के लिए काम आएगी तो एक प्रकार से आप मेरी 36 की टीम के फोजी है आप सब को मेरी मदद करनी है ताकि हम 20-30 में दुनिया में अब तक न हुआ हो ऐसा ओलिम्पिक करकर के मैंजवानी करकर दिखाए मैं चाहूंगा कि खेल मंत्रा इसके लिए एक ड्राप बनाए और सभी खिलाडियों से उनके डीटेल में फीड़बैक लें उनके सुझाव लें तो हम जुरूर तैयारी अच्छी तरह कर पाएंगे साथ भारते स्पोर्ट में और कैसे इंपूर्मेंट हो सकता है इससे आइडियाज भी जो चीज खिलाडी बता सकता है जो चीज कोछ बता सकता है वह मैंनेजर लोग नहीं बता सकते हैं और इसलिए आप लोगों के इंपुट बहुत ज़रूरी है आपके आइडिया बहुत ज़रूरी है आप पर भविश के खिलाडियों को मोटिवेट करने उन्हें आगे बढ़ाने का विद्धाई तो है और लोग तैयार होने चाहिए आगे बढ़ने चाहिए आप सोशल मीडिया स्पेसेज पर युवाँ से जूड सकते हैं जूडते भी ह और दूसरी संस्ताय भी इस तरह से इंट्रेक्शन सेशन आयुजित करवा सकती है अलग-अलग गुरूप के लोगों के साथ तो यह लोग अपना अनुभव शेयर करेंगे मेरे सामने शायद बोलते नहीं है लेकिन बाहर तो बहुत कुछ बोल सकते ही लोग साथियों आप स इसलिए मैं तो कुछन कुछ आपके जिन में काम छोड़ने ही वाला हूं और पहले भी जब भी मैंने आपको कुछ कहा है आपने जुरू उसको पूरा करने का प्रयास किया है तेकि जो साथी टोक्यो अलेंपिक के बाद आये ते उन्हों मैंने स्कूलों में जाने और मा के नाम अभ्यान चला रहा है मैं आप सबसे कहूंगा आप भी उससे जुड़े अपनी मा को लेकर के पैड लगाईए पैरिस को भी आतीजियो और पैड लगाईए अगर मा नहीं है तो मा की तस्वीर लेकर के खड़े रही हो पैड लगाईए आप मैंसे जादा तर खेला सुषरतारी गाउं की पुरुष्ट भूमित के सामान्य परिवार की पुहर्मित है है आपने पैरिस में भी देखा है और इशन सब्ðार के पैरिस के इंत की विश्टत साथी परियावन को प्रमोट कर रहे थे उन्होंने एंवार्मेंट फ्रेंटृ सारा वहाँ पर एको आप ये अपने गाउं जाए तो वहाँ के लोगों को नेचरल फार्मिंग प्राकृतिक खेती केमिकल फ्री खेती हमारी धरती माता की विरक्षां को करनी है ये बात उनको बताईए और इन सब के साथ दूसरे नवजवान साथ्यों को पॉट्स के जुड़ने के लिए फिटने करना की फिटनेस के तरफ आप ही उनको गाइड कर सकते हैं और मैं मानता हूं कि इससे बहुत बड़ा लाफ होगा साथियों मुझे विश्वास है आप सब सदा सरवदा देश का नाम रोशन करेंगे विक्सित भारत के हमारी आत्रा युवां प्रतिभाओं की सभलता से और ज्यानदा खुबसरुद बनने वाली है इसी कामना के साथ मेरी फिर से एक बार आप सब को बहुत-बहुत शुपकामना हैं मेरे लिए आप सब एचीवर हैं आप मेंसे कोई आशान है जिसने कुछ अचीव नई किया है और जब मेरे देश से ऐसे नवजवान कुछ एचिव करके आते हैं तो उसी के भरों से देश भी एचिव करने के तेहरी कर लेता है बहुत-बहुत बधाई बहुत-बहुत शुक्तामनाई दोस्तों कैम बेटम जी मज़ा मा अम दावज जे अभी सबसे बहुत शोटी आत्ली थी हमारी 14 साल थे टेली पार कांटिजन उस दिन मेरा परिचे हुआ था आपकी एक फेमस रेसिपी है ड्रम स्टिक्स की जी वो काफी फेमस हुई है वाँ सब की साथ बात करते हैं तो हम विटमिन सी रिच खेलाती हो सब को सब को रेकमेंट करते हैं क्या आले काशी का सच मुझ मैं है यह बाबा की गुरुपा बनी रहे है कि कि